22 जन्वरी को योध्या में बन रहे भव्या राम मंदर के उधगाटन से पहले जहां सियासी दलों के बीच इसके श्रे को हासल करने के लिए होड मच गई है वहें भारतिया जन्तापाटी के बेहत सीरियर नेता सुब्रे मन्यम स्वामी ने प्रधान मंतरी पर ही आरोप लगा दिया है सोशल मीडिया मंच एक्स पर ये पोस्ट करते हुए जिसमें ये लिखा था कि राम जन्म भूमी का मामला जब सुप्रीम कोट में फैसले के करीब था तब मोदी ने उसमें देरी करने की कोशिश की थी मंदिर के निर्माण के लिए असल में सुप्रीम कोट और ततकालीन चीफ जस्टर्स ओफ इंडिया यानि कि सीजे आई रंजन गोगोई समेथ बाकी जजों को शुक्रिया आदा किया जाना चाहिए वहीं कॉंग्रेस ने साफ कर दिया है कि वो आयोध्या में राम मंदिर के प्रन प्रतिस्टा समारों में शामिल नहीं होगी इसे लेकर पार्टी मिखीचतान और विरोध में आवाजे उठने लगी है कॉंग्रेस द्वारा ने मंतरन को असुकार करने पर करनाटक सी एम सादरमया ने कहा है कि हम भगवान राम के खिलाफ नहीं है लेकिन इस पर राजनीती का विरोध कर रहे है इधर कॉंग्रेस ने आउध्या में राम मंदिर के प्राण प्रतिष्ठा समारों में शामिल होनी का निमंतरन ठुकराया उधर बीजेपी ने इस फैसली पर तंजकस दिया है ये नहरू की कॉंग्रेस है ये गांधी की कॉंग्रेस नहीं है क्योंकि महात्मा गांधी का तो राजनेतिक दर्शन था राम राज्ये महात्मा गांधी का नित्यका भजन था रगुपति राघव राजा राम महात्मा गांधी की समाधी पे लिखा हुआ है हे राम और आज उस राम राज्ये की प्राण पृतिष्ठा का प्रारंब हो रहा है श्री गणेश हो रहा है और आप उसके साथ नहीं खड़े हैं इसका मतलब बहुत साफ है कि ये गांधी की कॉंग्रेस और नहरू की कॉंग्रेस का अंतर भी अब बिल्कुल साफ हो गया है वहीं बाबरी मस्जित के पक्षकार एकबाल अंसारी ने इस मामले पर कहा कि ये धार्मिक मामला है कौन इसमें शामिल होगा कौन नहीं होगा ये व्यक्तिगत मामला है मैं अयोध्या का निवासी हूँ और सभी धर्मों का सम्मान करता हूँ मुझे भी निमंतरन मिला है और मैं इसमें शामिल होगा अयोद्या राम मंदर नर्मान समिती के अध्यक्ष सभाइब और विश्व हिंदु परिसत की अंतराष्य कारेकारी अध्यक्ष आलोग कुमार ने आज राष्ट्ट्रिय स्वेंग सेवक संग प्रमुख मुहन भागवत को राम मंदर प्रान पतिष्या समारों का निमंतरन दिय इसी के साथ आलोक कुमार ने लाल कृष्ण आडवानी के शामिल होने पर क्या कुछ कहा है सुनिए रामंदिर के उद्गाटन की तयारिया हर दिन जोरो शोरो से चल रही है रामंदिर की प्रान प्रतिस्था से पहले सोनी की पन्नी से सजाया हुआ एक 500 केजी का नगाड़ा अयोध्या लाया गया नगाड़े को रामंदिर प्रांगण में स्थापित किये जाने पर श्री राम जन्म भूमी तिर्चिशेत्र के महा सचिव चंपत राय ने कहा कि भारत की ये एक कला है हमारी कोशिश है कि ये जिन्दा रहे और इसे प्रोथसाहन मिले कि इस समाज की पुरानी परंपरा यही नगाड़े बनाने की है कुछ समय पहले लोग आये थे तब इन्होंने कहा था हम ये देरा चाहते है मैंने सोचा था कि आजकर इसको कौन उप्योग करता है आजकल तो सब मेकनाईस्ट हो गया उसमें अपने आप बचता रहता है हमारे पस भी एच छोटा सा तो भी ये एक भारत की कला है वो जिन्दी रहे इनको प्रोसाहन मिले दरसल 22 जनवरी को राम मंदिर के प्रानपतिस्ठा का कारेक्रम है रामलला के मंदिर के उद्गाटन से पहले ही उनकी नगरी में शद्धालवों की भीर लगने वाली है नसर्फ जो लोग अयोध्या जा रहे हैं बलकि जो पूरे घटनाकरम को बारीकी से देख रहे हैं वे भी बहुत हद तक मानते हैं कि मंदिर मोदी के संकल्प एक्षैसक्ति और प्रयासों की वजह से बन रहा है